Uttar Pradesh के prayagraj में जारी छात्रों के प्रदर्शन को समाप्त कराने के लिए अब प्रशासनिक स्तर पर बल का प्रयोग किया जा रहा है। बड़ी संख्या में आंदोलन स्थल पर पुलिस और पीएससी जवानों को तैनात किया गया है। कई प्रदर्शनकारी छात्रों को पुलिस ने प्रदर्शन स्थल से हटा दिया है। प्रदर्शनकारी छात्रों ने बल प्रयोग करने का आरोप लगाया है। छात्रों के आंदोलन का आज चौथा दिन है। सुबह से ही प्रदर्शनकारी छात्र और पुलिस के बीच विवाद गहराया हुआ सा है। सुबह साढ़े दस बजे के बाद बैरिकेडिंग पर रोके गए छात्र उग्र होने लगे। अचानक ही छात्रों का जत्था बैरिकेडिंग को तोड़ते हुए आयोग की तरफ बढ़ चले। वहां पर भारी संख्या में पुलिस और पीएससी के जवान तैनात हैं। छात्रों को रोकने की कोशिश की जा रही है। prayagraj के डीसीपी सिटी ने छात्रों के आंदोलन के मसले पर कहा कि यूपीपीएससी के बाहर छात्रों का आंदोलन शांतिपूर्वक चल रहा है। इनके बीच कुछ अराजक तत्व घुस गए हैं। वो छात्रों को भड़का रहे थे, उन्हें डिटेन किया है। किसी भी महिला को डिटेन नहीं किया है। अराजक तत्वों पर कार्रवाई जारी रहेगी। दरअसल पीसीएस, आरओ और एआरओ प्रारंभिक परीक्षाएं दो दिन आयोजित कर इन परीक्षाओं में मानकीकरण यानी नॉर्मलाइजेशन लागू करने के खिलाफ Uttar Pradesh लोक सेवा आयोग के बाहर प्रतियोगी छात्रों का धरना जारी है। वहीं समाजवादी पार्टी अध्यक्ष अखिलेश यादव गुरुवार को prayagraj आ रहे हैं। ऐसे में उनके भी प्रदर्शन स्थल पर पहुंचने की उम्मीद जताई जा रही है। यहां बता दें कि छात्रों ने ऐलान कर दिया है कि जब तक उनकी मांग का लिखित आश्वासन नहीं मिल जाता तब तक आंदोलन खत्म नहीं होगा। यही नहीं, बुधवार रात भी छात्रों ने कैंडल मार्च निकालकर अपना विरोध जताया था।